Hello guys, welcome to our channel basicgyan_k। So guys, आज की वीडियो में हम सर्कल के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो कवर अप करेंगे, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने लाइंस क्या होती है, सेगमेंट क्या होता है और पैरेलल लाइंस क्या होती हैं, ये सारी चीज़ें करी थी। तो अगर आपने ना देखी हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम सर्कल के ऊपर बात करेंगे। तो सर्कल क्या होता है, देखिए सबसे पहले क्या होता है, सर्कल का कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता, ठीक है। फर्स्ट चीज़ ये आ जाती है, सर्कल का क्या नहीं होता, कोई भी एंड पॉइंट, मतलब एक भी एंड पॉइंट। जैसे कि अगर हम किसी और चीज़ में बात करें तो उसमें जो है एंड पॉइंट जो है वो होता है, है ना। कोई भी फिगर हो उसके अंदर एंड पॉइंट होता है। तो इसमें नो पॉइंट मतलब कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। लिख देती हूँ मैं, नो एंड पॉइंट, ओके। ये चीज़ फर्स्टली। उसके बाद में सेकंड चीज़ आती है, लाइक जैसे कि अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर एक लाइन दी हुई है, ये बहुत सारे सर्कल्स में आपको देखने के लिए मिल जाएगी ऐसे करके, है ना। तो एक लाइन जो किसी सर्कल को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है, देखिए ये फर्स्ट पार्ट है, ये सेकंड पार्ट है। ऐसी कोई भी लाइन जो एक सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड करती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम Diameter कहते हैं। तो ये क्या है, ये है Diameter, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, Diameter. और ऐसी कोई लाइन मतलब जो Diameter के दो पार्ट, हाफ पार्ट होते हैं, मतलब देखिए अगर हम यहाँ बीच में एक ये कर देते हैं तो ये एक ये है और एक ये है, ये दो पार्ट्स हो गए, Diameter का हाफ हो गया। तो जो Diameter का हाफ होता है उसको हम radius कहते हैं। क्या कहते हैं उसको, हम radius कहते हैं। तो ये चीज़ जो है बेसिक समझने वाली चीज़ें हैं कि Diameter क्या होता है, radius क्या होता है। सबसे पहले बच्चों को इसी में कन्फ्यूज़न होता है कि radius क्या होता है और Diameter क्या होता है, ठीक है। जैसे हमने एक सर्कल बनाया, मान लीजिए उसकी जो ये बीच वाली पॉइंट है तो ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है, तो ये क्या है, एक पूरा, ये एक पूरा Diameter है और Diameter का जब हम हाफ कर देंगे तो वो क्या हो जाएगी, एक radius हो जाएगी, ठीक है। ये जो है ये radius है और ये पूरा क्या है, ये पूरा एक Diameter है, ठीक है। तो I think आपको इतनी चीज़ जो है वो क्लियर हो गई होगी। अब नेक्स्ट अगर हम चलते हैं तो नेक्स्ट देखिए एक चीज़ और जो इम्पोर्टेंट आती है सर्कल में वो क्या होती है, लाइक पहले मैं ये सर्कल बना लेती हूँ, देखिए बना लिया। तो अब देखिए क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, उसके अलावा Diameter और radius हो गया, ऐसी कोई लाइन, एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, Diameter जो है हमेशा ये बीच में जो है ये Centre होता है, ठीक है। जहाँ पर रखकर कंपास को एक सर्कल बनाया जाता है तो उसे बोला जाता है Centre, ठीक है, उसको Centre बोला जाता है। तो Diameter की खासियत ये है कि Diameter जो है वो radius से Centre से होकर गुजरता है, लाइक यूँ होगा, यूँ होगा, यूँ होगा, ये सारे के सारे देखिए आप देख सकते हैं कि ये पूरा का पूरा जो है Diameter जो है वो एक Centre से होके जा रहा है, ठीक है, Centre से होके जाएगा Diameter. ये Diameter की जो है वो खासियत है।
ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी कि Diameter की खासियत है कि वो Centre से होके जाएगा। ओके, इसके अलावा जो एक चीज़ और आती है वो क्या है, अब मेन चीज़ एक होता है Chord, ठीक है, Chord होती है। Chord और Diameter में देखिए क्या डिफरेंस है। अगर हम ब-, बात करें Chord और Diameter में क्या डिफरेंस है, तो देखिए जैसे मैंने ये बनाया, ठीक है, अब अगर हमें बताना है Diameter तो अभी क्लियर हो गया क्या होता है। अब Chord की अगर बात हो तो देखिए जैसे हमने सर्कल बनाया, उसके बाद हमने ये एक लाइन खींच दी, तो ये क्या होती है, ये होती है एक Chord, C H O R D, चॉर्ड बोलते हैं बच्चे इसे, लेकिन ये Chord होती है, सी एच ओ आर डी, ठीक है। तो इसकी खासियत ये है कि ये जो है ज़रूरी नहीं है कि ये Centre से होके जाए, ठीक है, ये कहीं से भी जा सकती है, लाइक यूँ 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 ऐसे करके कहीं से भी जा सकती है ये, बट ये Centre जो सर्कल है उसके दो पॉइंट्स को टच करेगी, ठीक है। जैसे यूँ बनाया हमने तो ये यूँ भी हो सकती है, यूँ भी हो सकती है, तो ये Chord बोली जाती है इसको, ठीक है। ये चीज़ आई होप आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। Diameter और Chord में डिफरेंस क्लियर हो गया। Diameter जो है वो बीच में से होके गुजरता है, Centre में से, और Chord जो है वो ज़रूरी नहीं है वो Centre में से होके गुजरे, वो साइड कॉर्नर से भी जा सकती है। जो Chord है वो बीच में से होके गुजर सकती है और साइड में से भी होके गुजर सकती है, लेकिन Diameter जो है वो हमेशा बीच में से ही होके गुजरेगा, वो साइड में से होके नहीं गुजर सकता, ठीक है। ये पॉइंट जो है वो बहुत ज़्यादा आप लोगों को क्लियर होना चाहिए, तो आई थिंक आप लोगों को समझ आ गया होगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ थी ये मेन चीज़ थी इसके बारे में, ओके। अब इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ और आ जाती है जो आप लोगों को समझनी चाहिए, लाइक जैसे कि मैंने मान लीजिए सर्कल बनाया और उसके बाद में एक हो जाता है आर्क। आर्क क्या होती है, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे सर्कल बनाया, उसके बाद मैंने ये बनाया, सॉरी ये तो वो खुल गया, मान लीजिए अगर मैंने जैसे ये बनाया और उसके बाद मैंने यहाँ पर ये बनाया, देन ये, ये बनाया, ये हो गया। अब जो ये चीज़ है, ये चीज़ इसको बोला जाता है आर्क, जो ऐसे कर्व शेप में है इसको बोला जाता है आर्क, ए आर सी, ठीक है। ये इसकी स्पेलिंग होती है ए आर सी, ओके। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, एक इंपॉर्टेंट रहेगी, ठीक है। मेन जो है कॉन्सेप्ट वो यही होता है सर्कल का, आप लोगों को Diameter, Centre और इसके अलावा में radius, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई डाउट हो आप लोगों को तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, तो आप लोगों को कमेंट्स के रिप्लाई जो है मैं ज़रूर करूँगी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.